Bigg Boss Bigg Boss Bigg Boss India का एनुअल छपरी मीट एंड ग्रीट समारोह, जो आजकल साल में दो बार होता है। एक बिग बॉस, दूसरा वाला भी बिग बॉस। तो अगर तुमको नहीं पता, मैं तुम्हें बता दूं, पिछले हफ़्ते बिग बॉस का एक नया सीज़न शुरू हो चुका है। और अगर तुमको इसके बारे में नहीं पता था तो टेंशन मत लो, इसके बारे में किसी को पता नहीं था। तो पिछले साल पुनीत सुपरस्टार की वजह से बिग बॉस सबने देखा पहले दिन पे, और इस साल बिग बॉस वाले लेकर आए the vada pav girl. Seriously Bigg Boss वालों, तुमको लगता है कि ये vada pav गर्ल के वजह से लोग बिग बॉस देखेंगे? अबे उसका खुद का कंटेंट लोग उसके प्रोफ़ाइल में आके नहीं देखते। लिटरली एलविश यादव खुद अपने video में बोल रहा है कि इस साल का बिग बॉस तो बहुत बोरिंग है, और उसका तो दोस्त बिग बॉस के अंदर है।
न्यूट्रल अगर मैं बिल्कुल सब कुछ ही हटा के as a third person audience बन के बात करूँ तो इस बारी ओटीटी सीजन थ्री में मजा नहीं आ रहा।
नियॉन मैन और न्यूज़ बॉय जो बिग बॉस के टाइम पे बिग बॉस का हाईलाइट चैनल बन जाते हैं, उन लोग ने तक छोड़ दिया करना। भाई यूट्यूब के न्यूज़ चैनल भी इग्नोर कर रहे हैं बिग बॉस को इस साल। पर you know कौन बिग बॉस को इस साल इग्नोर नहीं कर रहा है? मैं।
साले तेरे को तो व्यूज़ चाहिए तभी video बना रहा है।
ओए कौन है? कौ, कौन व्यूज़ बोला? ए कौन व्यूज़ की बात किया? ओए गोटे कौन बोला? कौन भी व्यूज़ बोला? तो गाइस आज हम लोग बात करने वाले बिग बॉस के बारे में। Let's begin. तो bigg boss ott 2021 से चल रहा है और मैंने इनके कंटेस्टेंट लिस्ट में एक चीज़ नोटिस किया। तो अगर तुम सीज़न वन को नोटिस करो तो सीज़न वन में थे एक, दो, तीन, चार फ़िल्म स्टार्स, तीन reality star, singers, television stars, but social media influencers none, YouTube sensation none. और अब आते हैं दो साल बाद सीज़न टू में। सीज़न टू में फ़िल्म स्टार है एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह film stars. Literally television stars के नाम पे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात टेलीविज़न स्टार्स, सात। और bigg boss ott के इस सीज़न में कुछ बहुत मज़ेदार हुआ। SOCIAL MEDIA influencers एक, दो, तीन, और इनमें कौन है? Manisha Rani, Puneet superstar and YouTube sensation. और यूट्यूबर्स में फुकरा इंसान और एलविश यादव। एंड हम सबको ऑब्वियसली पता ही है कि सीज़न टू बिग बॉस में क्या हुआ एंड उसकी वजह से इस साल क्या हुआ। फ़िल्म स्टार्स सिर्फ़ एक। और इस बार कितने यूट्यूब सेंसेशन है गेस करो? एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच यूट्यूब सेंसेशन, पांच। ये अरमान मलिक को कौन यूट्यूब सेंसेशन बुला दिया बे? ओ शिट, मैंने एक चीज़ अभी नोटिस किया, चंद्रिका दीक्षित गेरा जो है vada pav गर्ल, इसको बिग बॉस ने कॉमनर बना दिया। इतनी ज़्यादा बेइज्जती। तो आ जाओ गाइस, सबसे पहले चलकर मिलते हैं bigg boss ott season 3 के कंटेस्टेंट से। सबसे पहली contestant vada pav girl. Vada pav girl ने पूरे एक साल तक ऑडिशन दिया है बिग बॉस में आने के लिए, पर जब से बिग बॉस के घर में गई है इसने एक भी लफड़ा नहीं किया। अरे मारा मारी छोड़ो, इसको कोई पहचान ही नहीं पा रहा बिना ठेला गाड़ी और हेडबैंड के। बस vada pav गर्ल का बिग बॉस में होने का एक ही फ़ायदा है कि सब लोग को vada pav खाने मिलेगा फ्री में, और अगर उन लोग चाहे तो शायद से उन लोग चार से ज़्यादा भी खा सकते हैं। और इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे अगले कंटेस्टेंट की तरफ़, जो कि है शिवानी कुमारी। एंड तुम लोग पूछोगे शिवानी कुमारी कौन है? Ex TikToker Shivani Kumari TikTok star करा दियो आत्मा का आत्मा की क्या आत्मा की शांति लेटेस्ट video.
शिवानी अभी तक नहीं बदली।
फ्रेंड हम एरोप्लेन में बैठे हैं, हम सतुआ गोरे बैठे। ये मैं माई बे हमते कहती व्हाट, हमने कह दी हॉट।
टिकटॉक तो बैन हो गया पर इन लोग अब तक बच गए। और हमारे अगले कंटेस्टेंट है पौलोमी दास, जो कि एक मॉडल एंड टेलीविजन एक्ट्रेस है और इसको बिग बॉस में आके पहले दिन ही अलग संडास चाहिए था। पहले आके अनिल कपूर के पास जाके बोलती है हमारे अगले कंटेस्टेंट है लवकेश कटारिया।
मेरे को अलग संडास चाहिए।
लवकेश को बिग बॉस के अंदर इसीलिए लाया है ताकि थोड़ा सा एलविश का संबंध बना रहे शो के साथ। अगले कंटेस्टेंट है अरमान मलिक और उसकी दो बीवियां। What the hell. मैंने ऑनेस्टली अरमान मलिक के ज्यादा वीडियोस नहीं देखे, बट बिग बॉस का सबसे मजेदार चीज है कि जब भी बिग बॉस कोई भी कंटेस्टेंट को दिखाता है तो उसका नाम साइड में लिख के आता है। What about girl के बाजू में चंद्रिका लिखा है, अरमान के बाजू में अरमान लिखा है, लवकेश के बाजू में लवकेश लिखा है। बट जैसे ही अरमान मलिक के बीवी को दिखाया जाता है, पायल बीवी नंबर वन, कृतिका बीवी नंबर टू, भाई क्या है ये? हमारे अगले कंटेस्टेंट है विशाल पांडे। एंड विशाल पांडे कौन है? गेस करो कौन है? Ex TikToker. Okay, आगे बढ़ते हैं। अगले कंटेस्टेंट है रणवीर शोरे। और रणवीर शोरे एक एक्टर एंड फॉर्मर वीजे है एंड I think so कि मैंने रणवीर को कोई ना कोई मूवी या टीवी सीरीज में देखा है। एंड रणवीर का बिग बॉस के घर में सबसे ज्यादा दिमाग खराब होता है शिवानी से। मेरे को अभी तक समझा नहीं क्यों। शिवानी बस रैंडमली आके पूछेगी, रणवीर आपने खाना खाया? रणवीर तमीज से बात करो, आप ठीक से बात करो, आप तमीज से बात नहीं कर रहे हो, आपको तमीज होना चाहिए, हम आपसे बड़े हैं, तमीज से बात करो। और बेचारी बस बात करते को आई थी, ये बड़ा क्या। हमारी अगली कंटेस्टेंट है सना मकबूल। और मैं बता रहा हूँ गाइस, मैं ना बहुत गलत समय पे मिर्जापुर रिवॉच कर रहा हूँ। मैं अभी थोड़ी देर पहले बैठ के एक बिग बॉस का एपिसोड देख रहा था और जितने बार इसका नाम सामने आता है मेरे दिमाग में एक ही आवाज आता है, मकबूल मुन्ना के साथ जाओ। भाई मिर्जापुर ने दिमाग खराब कर दिया मेरा। अगले कंटेस्टेंट है दीपक चौरसिया, जो कि एक जर्नलिस्ट और न्यूज एंकर है। और मेरा सवाल है क्यों, वाई? हमारे अगले कंटेस्टेंट है सना सुल्तान खान, जो कि model and social media personality है। She has appeared in several music videos. हाँ, एक आध का नाम लिख देते समझ में आता किधर अपीयर किया है। अगले कंटेस्टेंट है साई केतन राव, जो कि एक एक्टर है and he is best known for portraying Raghav Rao in Mehndi है रचने वाली। मेरे को नहीं पता, मैंने ये नहीं देखा है। हमारी अगली कंटेस्टेंट है मुनीषा खटवानी। एक सेकंड, यहाँ पे मुनीषा लिखा है, बिग बॉस में मनीषा बोलते हैं उन लोग, क्या है नाम? जो कि एक सेलिब्रिटी टैरोट कार्ड रीडर है। और मेरा फिर से सवाल है, क्यों, अगले कंटेस्टेंट है नीरज गोयत। और मेरा फिर से एक और सवाल है, क्यों भाई तू प्रोफेशनल बॉक्सर है, क्यों? और हमारे आखिरी कंटेस्टेंट है नेजी, जो आई थिंक सो आज तक बिग बॉस के हिस्ट्री में सबसे ज्यादा शांत आदमी है। तो इस साल बिग बॉस में सभी कंटेस्टेंट्स को मिला है एक फोन, जो कि स्पॉन्सर वाला फोन है। वो फोन वालों ने पैसा दिया है बिग बॉस को फोन को रखने के लिए। और उधर आते हैं लोकेश भाई, जिसको लाइफ में फर्क ही नहीं पड़ता है। पहला दिन बंदे ने फोन डब्बे से निकाला, फोन को चालू किया, फोन चालू हो रहा है, ये बोलता है ये तो बहुत स्लो है। खड़े खड़े लाइव टीवी पे सबके सामने फोन की बेइज्जती कर दी। और बिग बॉस में रेगुलरली क्या होता है, बिग बॉस किस चीज के लिए फेमस है? लड़ाई, मारपीट। पर इस साल वाले बंदे इतना सोच के आए कि कोई लड़ने को तैयार ही नहीं है, तो बिग बॉस खुद लड़ाई करने का जुगाड़ लगा रहा है। एक दिन सब लोग को खाना कम दे दिया,
कल जो अंडा खाएगा उसको फिर नहीं मिल पाएगा ब्रेकफास्ट।
जो अंडा भी खा रहा है वो सिर्फ अंडे पे नहीं जी सकता।
कोई सेंस नहीं, कोई लॉजिक, कुछ नहीं हुआ है, ऐसे झगड़ रहे दोनों मिलके। उसके बाद नॉमिनेशंस का दिन आया। यूजुअली बिग बॉस में क्या होता है, सुमड़ी में रूम के अंदर जाके बोलना होता है मैं इसको नॉमिनेट करता हूं। नहीं, बिग बॉस को लफड़ा करवाना है। बंदा उधर सुमड़ी में नाम बोल रहा है, बिग बॉस यहाँ स्पीकर पे बजा रहा है, इसको नॉमिनेट किया, उधर ही आपस में झगड़े हो रहे हैं। और फिर मैं आज बिग बॉस देख रहा था और बिग बॉस के अंदर इन लोगों ने एक विशिंग वेल लाके रख दिया। और बेसिकली इस विशिंग वेल में क्या करना है, उस वेल के अंदर तुमको कुछ एक सामान डालना है और एक विश मांगना है। तुमको सामान डालना है किसी भी एक पार्टिसिपेंट का पर्सनल आइटम, और वो आइटम तुम्हारा खुद का नहीं होना चाहिए। और विश मांगने के लिए सबसे पहले आ गए I think so Bigg Boss से मेरा फेवरेट कंटेस्टेंट रणवीर भाई। बस एक बार गेस करो कि रणवीर भाई विश करने के लिए क्या लेके आए। चड्डी। भाई सीधा चड्डी उठा के ले आ गया। अरे भाई उधर कितना सामान पड़ा है, कुछ भी उठा ले। बंदे ने चड्डी उठा लिया। और चड्डी के बदले में भाई ने क्या विश मांगा?
मेरी विश है कि घर के राशन के जितने अंडे हैं वो डबल हो जाएं।
चड्डी के बदले में अंडा। Very nice. मैं पहले मजाक मजाक में पबजी खेलते हुए लोग को चड्डी चोर बुलाता था, ये तो एक्चुअल का चड्डी चोर निकला। और सबसे ज्यादा मजा मेरे को तब आया जब उस एपिसोड के एंड में बिग बॉस ने बोला तुमने जो भी विश मांगा सब बाहर में गया, मैं तुम्हारा कोई विश पूरा नहीं करने वाला हूँ। बेचारा वो चड्डी चुरा के लेके आया, उसका विश भी पूरा नहीं किया। तो एनीवे गाइस, आज के लिए बस इतना ही। इससे ज्यादा बिग बॉस की बातें मैं एक दिन में नहीं कर सकता हूँ, और मैं भी नहीं चाहता हूँ तुम लोग इससे ज्यादा बिग बॉस की बातें एक दिन में सुनो। तो अगर video देखा तुमको जीवन का आनंद मिला तो जल्दी video को लाइक कर दो, और अगर तुम मेरे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे एक सब्सक्राइब का बटन उसके पास जाओ, उसको मार दो मगर प्यार से। Hey, I will see you guys next time. आज and you just saw the Rawknee Show. Bye bye.